हेल्दी और टेस्टी रेसिपी की डिमांड हर घर में होती है तो उसी को पूरा करने के लिए आज बनाते हैं पालक पनीर पराथा इसके साथ हमें ना डाल चाहिए ना सब्जी चाहिए ये अपने आप में एक पूरा मील है वेल्कम टू मीठा और मसाला आईए शुरू करते हैं सबसे पहले पालक की पेस्ट बनाएंगे इसको मैंने धो कर लिया है पेस्ट में डालेंगे हरी मिर्च मैं या तीन ले रही हूँ और साथ ही डालेंगे अद्रक और फिर से इनको चर्ण कर लेंगे अब पराठे के लिए बनाएंगे डो लेंगे दो का पाटा अलेंगे नमक अब डालेंगे दो चमज घी आप चाहें तो तेल भी डाल सकते हैं घी को अच्छा मिक्स करके आटे को दो हिस्टों में डिवाइट कर लेंगे अब एक हिस्टे का हम पाने के साथ डो बना लेंगे अब दूसरा डो भी बना लेंगे पालक के पेस्ट के साथ दोनों ही डो की कंसिस्टेंसी सेम होनी चाहिए इनको ग्रीस करके 10 मिनिट तक के लिए रख देंगे अब इनके पेड़े बना लेंगे और पतली पतली रोटियां बेलेंगे थोड़ा थोड़ा सुखा अटा स्प्रिंकल करके रोटियों को रखते जाएंगे ताकि ये एक दूसरे पर चिपके नहीं सारी रोटियां पेल ली है थोड़ा थोड़ा सा घी लगा देंगे और थोड़ा सा आटा स्प्रिंकल कर देंगे अब इनको एक हरी और एक सफेद इस तरह से स्टेक कर लेंगे अब इन रोटियों को रोल कर लेंगे अब इनको काट लेंगे देखिए इसकी परतें कितनी सुन्दर लग रही है अब चाहें तो इसे ऐसे भी सेख कर खा सकते हैं मैं इसको पनी स्टफ करके बनाऊंगी रोटि केक हिस्से पर बटर लगा लेंगे और पनीर को ग्रेट कर लेंगे स्प्रिंकल करेंगे चिली फ्लेक्स और चाट मसाला और दूसरी रोटि से इसको कबर कर देंगे और साइड को सील कर देंगे फोर्क के साथ अच्छे से दूसरी साइड से भी सील कर देंगे थोड़ी थोड़ी दूर पर चाकु से कट लगा कर दिजाइन दे देंगे कुछ इस तरह से पहले दोनों तरफ से ऐसे ही सेख लेंगे अब तेल डाल कर दोनों तरफ से अच्छा करारा क्रिस्पी होने तक सेख लेंगे हमारा क्रिस्पी पालक पनीर पराठा तयार है सर्फ करेंगे हरी चटनी कैचप के साथ झार फ्क्रिस्पी प्टनी कचप कर दोनों तोनी फच्छा कर दोनी कैची होनी प्रफ से आफ से वड़ेगे झाल